So guys, finally Vivo V35G smartphone के Indian variant के confirm specifications बाहर निकल कर सामने आ चुके हैं So आज के इस वीडियो में दोस्तों unboxing type में हम बात करेंगे Vivo के इस phone के सभी specs के बारे में इसके साथ है गईस हम बात करेंगे कि इस smartphone में आपको design वगरा कैसा देखने को मिलेगा और ये smartphone इंडिया में किस price point पर और कब तक देखने को मिल सकता है तो स्वागत अब सबका टेक रोज पर जानकरी के लिए वीडियो में अंट तक बने रहे हैं और दोस्तों चैनल पर पहली बराए हैं तो subscribe कर लीजिए ताकि आपको इसी तरह टेक वीडियो मिलती रहें तो दोस्तों जैसा कि आप सबको मालूम है कि वीडियो की तरफ से वीडियो वी 30 स्रीज जल्दी इंडियन मार्केट के अंदर आने वाली है जिसका basic variant वीडियो वी 30 5G smartphone के एक confirm specs की जानकारी हमें मिल चुकी है तो photovert से बात करते हैं दोस्तों इस smartphone के इन specs के बारे में और देखते हैं कि इसकी कैसा smartphone ही आप सब के लिए रहने वाला है अगर first of all दोस्तों हम बात करते हैं smartphone की design के बारे में तो आप देख सकते हैं screen पर कि इस phone की design हो निकल कर सामने आ चुकी है जिसके back side में गई सापको texture glass की body देखने को मिलती है साथ एक rectangular chip के अंदर dual camera setup flesh light के support के साथ में आपको दिया गया है जो की punch hole के cutout के साथ में आएगी अगर design के बाद दोस्तों हम nest बात करते हैं smartphone की display के बारे में तो यहां पर गई सापको 6.78 inches की एक AMOLED display देखने को मिलेगी जो कि कब display रहेगी साथी full HD plus resolution और 120 Hz का refresh rate यहां पर आपको मिल जाएगा वहीं smartphone की display में आपको HDR10 plus का support भी देखने को मिलेगा तो brightness और colors बगरा काफी बढ़िया रहने वाले हैं तो अगर आप video content बगरा देखना पसंद करते हैं तो definitely काफी कमाल का view experience यहां पर आपको मिल जाएगा अगर display के बाद दोस्तों हम nest बात करते हैं smartphone की performance के बारे में तो यहां पर गईस आपको कॉलकम की तरफ से snapdragon 7 Gen 3 chipset देखने को मिलेगा जो कि एक powerful chipset है और definitely गईस यहां पर आप higher setting पर कोई भी game खेल सकते हैं वहीं smartphone में आपको 8GB और 12GB की RAM options 128GB और 256GB तक की storage के साथ में देखने को मिल जाएंगे तो overall दोस्तों यहां पर आपको performance wise कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है कोई भी heavy task को आप easily यहां पर complete कर सकते हैं अगर nest बात करते हैं दोस्तों smartphone की camera setup के बारे में तो यहां पर गईस आपको back side में dual camera setup देखने को मिलता है इसका main sensor रहेगा 50 Megasal का जोकी OIS के support के साथ में आएगा साथी 50 Megasal का ultra wide angle lens यहां पर आपको मिल जाएगा वही smartphone के front side में आपको display में एक पंचल का ghatout देखने को मिलता है जिसमें 50 Megasal का एक selfie camera आपको दिया गया है तो अगर आप selfies बगरा जादा लेते हैं या फिर आप reels बगरा बनाते हैं तो definitely दोस्तो इस phone के selfie camera और back camera के साथ काफी कमाल की camera quality आप यहां पर expect कर सकते हैं अगर camera के बाद दोस्तो नेश्ट बात करते हैं smartphone की बैटी department के बारे में अगर smartphone के कुछ और features के बारे हम बात करते हैं तो यहां पर आपको इंडिस्प्ले finger prints करना का support देखने को मिलता है साथी Type-C के support के साथ साथ NFC का support भी यहां पर आपको दिया गया है अगर बात करते हैं दोस्तो इस smartphone की प्राजिंग के बारे में तो phone की प्राजिंग के बारे में तो फोन की प्राजिंग हो सकती अप्रोक्स 30,000 के आप सपास इसके साथ ही कैसे smartphone इंडियन मार्केट के अंदर फरवरी के लाश्ट विक तक देखने को मिल सकता है सब्सक्राइब के बारे में आप मिलता हूँ आपको नएस वीडियो में अब तक की लिए गुडबाई, have a nice day झाल